पश्चिम बंगाल में फिर एक दुखदायक घटना घटी है। आसाम से Alipurduar तक जो शेफिंग एक्सप्रेस आ रहा था, उस train में एक महिला अढ़ाई साल के बच्चे के लेके सफर कर रहा था। जब train सुमसाम जगह आया, उस दौरान जब बॉगी में कोई नहीं था तो दो लड़के महिला की जो बच्चे उनको छीन लिया। बच्चे छीन के उसको चलती train से फेंक देने की धमकी दी है और गैंग रेप किया है। पश्चिम बंगाल में इस घटना को न्यूज़ चैनल दिखाया, लेकिन असली जो दोषी है, गुनहगार है, वो दो लड़का का नाम नहीं बताया। जब वही महिला के साथ बर्बरता हुई, वो जब Alipurduar जब train स्टेशन पे train, train थमा है रात दस बजे, उस टाइम आरपीएफ को जाकर महिला जो दौड़ा के जाके, दौड़ के जाके सब घटना बोली। उसके बाद आरपीएफ तत्पर होके दो लड़के को पकड़ लिया। उस दो लड़के का नाम है इमनुल हक, Mainul Abdul. इमनुल हक, Mainul Abdul, ये दो लड़के हैं जिसको पकड़ लिया है आरपीएफ ने। ये कोकराझार इलाका का रहने वाला है, Alipurduar, Alipurduar कोकराझार इलाका के रहने वाला है। देखिए, इस घटना का तो जिक्र मीडिया ने किए है, लेकिन मीडिया ने इस लड़के के नाम छुपा दिया था। पश्चिम बंगाल में हर जगह ऐसे ही घटना घट रही है हर रोज। क्या एक संप्रदाय, आप पिछले कुछ, आ, घटना का जैन में ले, लेके आइए, पश्चिम बंगाल में जब घटना घटी थी, जैसे डॉली बर्मन के साथ घटना घटी थी, वैसे ही जो इनके घटना के पीछे रहता है, देखा जाए एक संप्रदाय का, एक खास करके संप्रदाय का लोग ही जुड़ा रहता है, इसलिए उनका नाम छुपाया दिया जाता है। इस बार भी कोशिश किया था, लेकिन उसका नाम बाहर आ गया है। जो लड़के ये बर्बरता वही महिला के साथ गैंग रेप किया था, उनका नाम है, कोकराझार का रहने वाला है, Alipurduar का Mainul Haq, Mainul Abdul, ये दो दोनों लड़के हैं। क्यों महिला के साथ पश्चिम बंगाल में बर्बरता बाहर बढ़ती जा रही है? क्यों ऐसा हो रहा है हर बार? क्यों हिंदी, हिंदू जो महिला है उनके साथ ही इतना घटना घट रही है? तो हम लोग चाहते हैं जो घटना में दोषी है, पकड़े गए हैं, उनको फांसी की सजा हो, क्योंकि हर बार एक संप्रदाय का जो लोग है वो ऐसे गुनाह करके बच जाते हैं। Bapi Mistry, West Bengal, Kreately Media.